Hello, standard first subject English, unit seven, उसका first lesson poem a kite. आज हम करेंगे उसके hard words question one, question two. मैंने आपको पोएम लिखने के लिए कहा था, जो आपने पोएम लिख दी होगी। फिर उसके बाद हम लिखेंगे हार्ड वर्ड्स। पहला हार्ड वर्ड क्या है? काइट। आप सब जानते हो ना काइट कैसी होती है, पता है? अब होने वाला है ना काइट फ्लाइंग डे आने वाला है, तभी आप सब लोग काइट उड़ाएँगे, है ना? तो ये है काइट। फिर राइड। राइड किसको कहते हैं? जैसे कि आपको साइकिल चलानी है तो आप साइकिल के ऊपर जो सवार होते हो, है ना, सवार यानी कि साइकिल के ऊपर बैठकर साइकिल चलाना। वैसे राइड क्या था इसमें? राइड ही मतलब सवारी करना। राइड क्या होता है? सवारी करना। घोड़े के ऊपर बैठो तो घोड़े की सवारी, है ना। तो अब ये लड़का क्या सोच रहा था, अगर वो पतंग बन जाता, काइट बन जाता, तो वो किसके ऊपर राइड करता? ब्रिज के ऊपर, यानी कि हवा के ऊपर वो राइड करता, है ना। तो राइड मीन्स सवारी करना। साइकिल के ऊपर बैठो तो साइकिल सवारी, घोड़े के ऊपर बैठो तो घोड़े सवारी, ऐसे। ब्रिज यानी कि हवा। फिर है ब्लो यानी कि फूंकना, या फिर इस पोएम के हिसाब से देखें तो बहना, पर हम ब्लो का मीनिंग लिखेंगे से फूंकना। ये हार्ड वर्ड्स जो मैंने एक बार इधर लिखे हैं, तो आप भी ऐसे एक बार इधर लिखोगे और दूसरी बार इधर लिखोगे, और वो भी अच्छी हैंड राइटिंग से। फिर उसके बाद है हमारी next exercise, question one, write answer in one word. आपको आंसर वन वर्ड में लिखने हैं। जैसे कि फर्स्ट है what does the child wish to be. हमारी जो ये पोएम है उसमें जो चाइल्ड है वो क्या तमन्ना रखता है। अ काइट हमारी जो पोएम है ना, उसमें एक बच्चा है ना, वो क्या तमन्ना रखता है, क्या बनना है उसे। तो हम लिखेंगे टू बी अ काइट। वो बच्चा क्या बनना चाहता था? एक काइट बनना चाहता था। तो हम इधर लिखेंगे to be a kite. Question में पहला लेटर कैसा करेंगे? कैपिटल। लास्ट में हम करेंगे क्वेश्चन मार्क। आंसर में भी पहला लेटर करेंगे कैपिटल।
पीछे फुल स्टॉप। फिर नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है हमारा, what does the child wish to do with the bridge. अब जो चाइल्ड है वो क्या विश करना चाहता था ब्रिज के साथ, है ना? जैसे आप साइकिल के साथ क्या विश करते हो, साइकिल है तो चलाने की विश करोगे, है ना? उस हिसाब से बच्चा ब्रिज के साथ क्या विश करता था, वो क्या करना चाहता था। पोएम में जो बच्चा है वो ब्रिज के साथ क्या करना चाहता है, तो ब्रिज के ऊपर वो राइड करना चाहता है, है ना? ब्रिज यानी कि हवा, ये क्या है? ब्रिज यानी कि हवा। To ride upon the bridge यानी कि वो ब्रिज हवा के ऊपर सवारी करना चाहता है काइट बनकर, है ना? तो हम ऐसा लिखेंगे to ride upon the bridge. Question में पहला लेटर कैसा करेंगे? कैपिटल, लास्ट में क्वेश्चन मार्क। आंसर में पहला लेटर कैसा करेंगे? कैपिटल, लास्ट में फुल स्टॉप। फिर उसके बाद हमारा थर्ड क्वेश्चन है, what would you like to be. आप क्या बनना चाहते हो? What would you like to be यानी कि आप क्या बनना चाहते हो वो आपको इधर लिखना है। अब जैसे कि मैंने इधर लिखा है टू बी अ बर्ड, आपको क्या बनना है वो आप इधर लिख सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपको भी इधर बर्ड ही लिखना है, आपको जो बनना है वो आप इधर लिख सकते हो। इसमें भी हम क्वेश्चन का पहला लेटर कैसा करेंगे? कैपिटल, लास्ट में क्वेश्चन मार्क। आंसर में पहला लेटर कैसा करेंगे? कैपिटल, और लास्ट में फुल स्टॉप। फिर उसके बाद question two, fill in the blanks. First, I can fly a dash, तो हम डैश में क्या लिखेंगे? Kite. I can fly a kite यानी कि मैं एक काइट उड़ा सकता हूँ। फिर है I love to dash under a tree, तो इधर ब्लैंक में क्या लिखेंगे? सिट, यानी कि मुझे एक ट्री के अंडर बैठना पसंद है, अच्छा लगता है, प्यारा लगता है, ठीक है। I love to sit, मुझे बैठना प्यारा लगता है। कहाँ पर? अंडर अ ट्री, यानी कि ये कोई एक ट्री है, ठीक है, उसके अंडर इधर पे बॉय को बैठना प्यारा लगता है, ठीक है।
तो ये जो बैठा है उसको क्या, कहाँ बैठा है वो? ट्री के अंडर। ओके, तो ये थी हमारी आज की एक्सरसाइज। क्या क्या थी हमारी एक्सरसाइज? एक हार्ड वर्ड लिखना है आपको, क्वेश्चन वन करना है और ये क्वेश्चन टू। और सबसे पहले आप पोएम लिखेंगे, पोएम के बाद हार्ड वर्ड, हार्ड वर्ड के बाद question one and question two. अच्छी हैंडराइटिंग से आप अपना काम कंप्लीट कीजिएगा। Okay, thank you students.